परम सन्मानियो गुरूरू गुरू खाल्सा सा संगजी वाहिगुरू जी का खाल्सा वाहिगुरू जी की फते प्यारी सा संगजी तानतान बाबा नन सिंग जी माला क्यों फेरदेशन हते किन्नी फेरदेशन आओ बड़े प्रेम नाड सर्वन करिए माला नाल सिम्रन करंदा पुरातन सम्मे तो ही विधान है बहुते तर्मा विच माला नाल सिम्रन करंदियां कथावा अते तस्वीरा मिल दिया हन कई तर्मा विच ओना दे महान व्यक्तियां दे गड़े पाई माला भी नजरों दी है पर मालानों हार एक ने नहीं कबूलिया, कईयां ने विरोध भी किता है इस करके कई लोग इस दा खंडन भी कर दे रही हैं, अते कई मंडन भी सिख्तर विच भी अजहया ही होया है श्रोमणी गुर्धवारा प्रबंद कमेटी, अम्र सर्दे तार्मक मासिक पत्तर गुर्मत परकाश, मार्च 1960 दे अंक विच सरदार जोगेंदर सिंग सेठी दे एक लेख चपया, माथे तिलक हाथ माला जो माला नाल सिम्रण करंदे विरोध विच सी एसे तरह एक होर लेख, सप्ताहिक पंथ, नमी दिल्ली दे अंक विच छपया, माला फिरन दा बंदान जो माला नाल जाप करंदे हक विच सी पाव ए के समय समय माला नाल सिम्रण करंग, अते माला नाल सिम्रण ना करंग समंदी चर्चा चलदा ही रहा है आज भी चर्चा है के सिख तरह विच माला दा विदान है के नहीं सिख तरह विच माला बारे दोहा तरह दे विचार मिल दे हन गुर्बानी विच पकताँ पास माला होन ते ओना दा माला नाल सिम्रण करंदा जिकर बड़े सपस्ट रूब विच आया कबीर जी गुर्मंतर प्राप्त करनो प्रंथ माला नाल सिम्रण कर दे सन निश्चे ही कारदा कामकार काट होनदा है सिटे वज़ा कबीर जी दी माता जी ओना नू निपूते होन दियां गाला मी गड़ दी है ते केंदी है के साड़े कोड में विचता कोई अजेहा नई सी जो राम केंदा होगे जातो इसने माला लई है ओदो तो ही साड़े कारदा सुख चैन गवाज गया है कबीर जी ने माता देव लंबे नू अपने शबना विच इंज बियान कीता है हमारे कुल कौने राम कहेओ जबकी माला लई निपूते तब ते सुख ना भयो एसे तरह कबीर साफ प्रभू नुपुखे रहके पगती ना हो सकन दा ताना दिन्दे होए माला सुटते दिखाई दिन्दे हैं पूखे पगत ना कीज यह माला अपनी लीज यह एस तों उल्ट कबीर जी आप ही माला दे विरुद बाणी राच रहे हैं कबीर जपनी काठ की क्या दिखलावै लोए हिरदय नाम ना चेत ही इह जपनी क्या होए शिरी गुरु अरजन देव जी ने भी माला दे विरुद बाणी उचारी है माला फेरय मंगय विपूत एह बिद कोई ना तरयो मीत पगत बेणी जीवी माला नू पांट देही दिश्देहन म्रेग आसन तुलसी माला कार उजल तिलक कपाला रिदय कूड कांठ रुद राखं रे लंपट क्रिसन पाखं उपरी नजरे देखिए ता एह विचार माला फेरंदे हाक वेच जा माला फेरंदे विरुद जापदे हन परांतु जे यसी थोड़ी डूगी नजर नाल देखिए ता पता लगदा है एह माला विरुद नहीं सगो माला फेरंदे टांग विरुद हन माला नू केवल दिखावे मातर फेरना तोखा है एक पखंड है हर माप पुर्षति गूरु साहेम ने इस दा विरोध कीता है गूरु साहेम जी दा पुर्माण है के प्रभु दा नाम माला वांग हिर्दे वे सिम्रे जावे जिसनु ओना ने हर माला नाम दिता है मनोख हिर्दे विचों जाप चरे अ ते मुक्तम हर बोले इस त्राँ दी माला उसनो निच्चे ही जनम मरन तों मुक्त करवा के प्रभू नड जोड़ दी है हर माला उर अंतर ता रहे जनम मरन का दूख निवा रहे हिर्दै समाले मुख हर हर बोले सो जन इत उत कत है न डोले कहो नानक जो राचय नाए हर माला ता कैसंग जाए सिख तरह विच माला ता सिम्रंदा केवल एक सादन है माला अपने आव विच कुछ भी नहीं ये ता केवल सिम्रंद करन ली हथ्यार है माला दे कारज इस पकार हन पहला कारज माला हाथ विच होन नाड बाहर पैदे मननों इकागर करना सोखा हो जन दा है क्योंकि माला ता रिनू चाटखे आला जन दा है के पाई तेरा मन किदर जा रहा है गुरु साहिव दा फुर्मान है आवै साहिव चित तेरे पगता डिठेया अर्थात जोदो ही मैं तेरे पगता दे दर्शन करदा हां ता मेरे मन चित विच साहिव दा चिता आ जान्दा है एसे तरह माला भी साहिव दा चिता करवोंदा कारण बन दी है दूजा कारे माला दा दूजा खितर है गिन्टी करन्दा गिन्टी बंदे यह लई किती जांदी है बंदे यह तो बिना मनोख़दा मन थोड़े सिम्रन वी बहुता माल लेंदा है जिस दा सिटा पूरन लाब नहीं हुंदा वो दारन वजों साड़ा नितनें पांज बाणियां दा पाठ करना है ते साड़ा नितनें पांज बाणियां पढ़के ही पुरा होवेगा मानतां टाला करेगा के आज ये इकले जब जी साव दा पाठी बहुत है जा वाद तो वाद एक बाणी होर पडल है पर साड़ बंदेज है ताँ असी निश्चे ही पाँज बाणी दा पाठ करांगे एसे गिंड़ती वास्ते भी माला दा सहारा लेया जाना है गिंड़ती करना केवल नेतनेमनों पूरा करना है जो कोई गिंड़ती नहीं करना चोंदा जा गिंड़ती नों बोष समझदा है ताँ ओह अपना समा नियत करके अभियास कर सकदा है उसलिए माला कोई जुरूरी नहीं तीजा कारज, माला दा तीजा लाग आनपड़ लोकान हुंदा है, आनपड़ जा काटपड़े लिखे लोकान लई, ये एक बहुत वधिया टंग है, बहुत लोग, शिरीगुरु गरंसाइब जीदे पाठ दी गलत एकपासे रही, मूल मत्र भी शोद नहीं पढ़ सकते सां, तो उर्ते 108 मनकें दी प्रसेद है, जिस दा दूजाना अठोतरी है, प्रांतु वक वक तर्मा अते संपरदामा विच वक वक मनकें दी माला दा नेम है, एंज एक माला 25, 7, 3, 5, 5, 100, 108, 110, 111, 1.500 अते 108 मनकें दी भी हो सक्दी है, योगनी तंतर विच महादेव दा वचन है, पच्ची मनकें दी माला मुक्ती दैक हुन्दी है, स्ताई मनकें वाली जिसनों आमत औरते सिमर्ना भी कहा जान्दा है, तन दुरुस्ती प्रदान कर दी है, एंज ही ती मनकें दी माला तन दायकते पयाम मनकें दी मंतर सिदी लई हुन्दी है, प्रंतु सारे मनतवानों गंथा विच आड़ पांदे लिखे हन। गंथा विच आड़ पांदे लिखे हन। गंथा विच आड़ पांदे लिखे हन। जिस दा सारा जमा जोड अटे सटे नाल ते बिना दलील तो है मुसल्मान ना दी माला सौ जा एक सुएक मनकें दी होया कर दी है मुसल्मान इसनू तस्वी आख दे हन इसलाम तरह विच खुदा देन डिन्वे कुण वाचक ना हन अते एक खास ना अल्ला है एंज कुल मिला के सौ नाम दी सौ मनकें वाली तस्वी बनी है इस वेचो मेरू नू नहीं गेण दे मेरू माला दा श्रोमनी मनका होंदा है जितो माला दा अराम पते समापती होंदी है प्रंतु कई मुसल्मान मेरू नू माला विच गेण दे हन इसलेई हो तस्वी दे एक सो एक मन के हुंदे हैं हजरत मुहमद साहिब बारे मन्य जान्दा है कि ओह तस्वी नहीं रखदे सन वहाबी मुसलमान होनवी तस्वी नहीं रखदे सब उंगलियां ते ही गिंती करदे हैं गुरु साहिबाना ने सच्चे दिलों तस्वी फेरंदी हदैद किती है तस्वी याद करो दस मर्दन सुन्नत सील बंधान बरा हिसाईयां दी मालादन नाम रोजरी है यह डेड़ सो मन कें दी हुंदी है इस दा नियम है के नौ मन के छोटे अते दस्वा वड़ा मन का हुंदा है एंज एक सो पैंती छोटे मन के हुंदे हैं अते पंद्रा वड़े मन के छोटे मन के माता इव लई हुंदे हैं ते वड़े पिता नौस्टर लई इस साईयां दी छोटी मालादे पच्वंजा मन के हुंदे हैं जिसनु चैप ले टाख दे हन इस दा भी दानवी वड़ी माला वांग है परन्तु इस दे दस छोटे मन के हन दे ते ग्यार माँ वड़ा मन का हनता है रोबन कैबुली की साइया विच माला दा विशेश पर चार है जैनिया दी माला 111 मन के दी हन दी है लकडी दी, फाल दी, तातू दी अते रतन दी जीना विच तुलसी, चंदन, मोती, बलोर, मूंगा, सोना, कमल दे भी रुद्राक्ष आदों दे हन आज काल ओन दी माला, लोहे दे मन के दी माला अते पलास्टिकी दे मन के दी माला भी काभी परचलत है बाबा नांसिंग जी हमेशा हाथी दे दांदी माला पुसांद कर दे सान आप इसनों बड़ी सुच्ची अते सोनी समिदे सान ओनाने आप भी कई हाथी दांद दियां माला वर्तियां हन अते अपने सेवकानों भी दितियां हन लोहे दी माला बारे बाबाजी दा विचार सी के एहे तमोगुण पैदा कर दी है ग्रिस्ती नू नहीं वर्तनी चाई दी सगो शस्तरतारी लई अज यही माला योग है बाबाजी ओन दी माला नू भी चंगा समय दे सा बाबा नंद सिंग जी माहराई ने माला फेर के सहज पाठ करनदा फाल दस्या है के जेकर एक व्यक्ती मूल मंतर दियां छे माला हर रोज फेरे ता महीने विच एक पाठ दे बराबर पाठ हो जानदा है एसे तरह वहे गुरू दियां असी माला हर रोज फेरे ता भी एक महीने एक सहज पाठ जिना पाठ हो जाना है मसला सी के बाबाजी ने मूल मंतर दियां छे माला दा हिजाब करन दा क्यों हुकम कीता है पांजे यां साथ क्यों नहीं कहिया फिर गुर मंतर दियां असी माला दा क्यों हुकम कीता है साथ सतर जां असी ते सौ क्यों नहीं कईया बहुत खोज अते पुछ परताल करके अंत दास इस सिटे ते पुजया के बाबा जी दे इस सिदात दादार पाठ दे अखर सन किन्ने अखरां दा जाब एक मन के ते हुंदा है उसे साब नाड गिंटी बन जन दी है दास दी इस खोज नाड लगबग सारे महापुर्ख अते संगी सैमत हन शीरी गुरु गरंसाहिब जी विच मन्या जन दा है के दास लख चौवी हजार अखर हन दास लख हुते चौवी हजारा ता ते बती हजार सलोग उचारा मूड मतर दे साथ अखर बन दे हन इस दी एक माला विच चौट सो असी अकरण दा पाथ हो जन दा है जो एक सहज पाढ़ दे अखरातों अधिक है इस हिसाब नाड मूऽ मतर दे हार रोज शे माला करन नाड महिने विच एक पाढ़ दा फ़ल हो जन दा है सिटा ए होया है के मूल मतर दियां 180 माला नाल शिरी गुरु गरंसाहब जीदे पाठ दे बरबर पाठ हो जानदा है इसलिए कोई व्यक्ती जिनिया वद माला फेरेगा और नहीं वद जाप हो जाएगा जे कोई मनुक 60 माला हर रोज दियां करे ता ओहो तेन दिना विच शिरी गुरु साहब दा पाठ कर लवेगा कई जग्यासू 100-100 माला हर रोज दियां करते भी वेखे गए हन एसे ही साव नाड वाहगुरु शबद्दा जाप है बाबा नान सिंग जी महराज वाहगुरु दे जाप नाड हर रोज शिरी गुरु गरंशाइब जी दा पाठ कर लिया कर दे सन अजेहे जाब विले बाबा जी अपने पास दो माला रखे कर दे सन सज्जे हाथ दी माला जाब करन लई हुन्दी सी अते खबे हाथ दी माला गिन्टी करन दी हुन्दी सी बाबा जीदा फुर्मान है के 80 माला वह गुरु दियां हर रोज करन नाल एक महीने पिछों शिरी गुरु गरंसाहिब जीदा पाठ हो जान्दा है पाव ए होया असी गुणाती बराबर 24 कोल 24 माला करन गुरु सहीब दा पाठ हो जन्दा है जे कोई जगयासु अबे असी जा संत माह पुर्ष हर रोज दिया 24 माला कर लवे तां शिरी गुरु गरंसहीब जीदा हर रोज पाठ हो जन्दा है हैरानी दिगल ए है के बाबाजी हर रोज 24 माला दा जाब करया कर देशन गुरु सहीब दा इन्ना पाठ करन लई बाबाजी 6 पकण पकियां माला फिर देशन सपष्ट है के 400 माला दी एक पकण पकी माला हुंदी है बाबा जी सजे हाथ वेच जाब दी माला रख देशन ते खबे हाथ वेच गिन्ती लई एक मन के ते आप चार वारी वाहिगरू, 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 वाहिगरू केंदेशन एंज जदो एक माला पूरी हुन्दी सी ता खबे हत्वाली माला दा एक मान का सुट दे सन एंज एक एक मान के उपर चार चार माला हो जान दियां सन जदो 108 मान के पूरे हो जान दे सन ता ओस समय 400 बती माला हो चुकियां हुन दियां सन बाबा जी इस दियां चार सो माला ही गेंड़े सन एहो पकण पकी माला सी इस परकार खबे हाथ वालियां जाद छे माला पूरियां हो जान दियां सन ताँ छे पकण पकीयां माला हो जान दियां सन ते एस नाल शिर्युगुरु गरंसाइब जीदा पाठ हो जान दा सी एक माला फिर गए, ते कैन लगे, हरागा सिंगा, जो दो नितने विच होईए, ता एस्तों भी ज़्यादा फिर जांदिया हैं। ए है अब आसी पुर्खा दा सिम्रन, कई लोग एस्ते भी किंटू कर दे हन, के अजेहा के में हो सकता है। पर अब आसी लोग जान दे हन, के एहे बिल्कुल साच है, ते सोडा आने साच है। माला नाल जाब करन संबंदी, संता विच कई पुलिखे पए हन, एक पुलिखा ए है, के मेरू नू टपया जावे, या वापस ही मुड़ा जावे। जे में असी जिकर का रहे हैं, के माला दा कारज केवल गिंड़ती आद करना है, मेरू नू टपना, जा ना टपना, कोई अर्थ नहीं रखदा, इसलिए किसे संकोई दी लोड नहीं है। दूजाप लिखा, के की चीचीदे नाल दी उंगल नाल, माला करन दे वाद पुन बन देहन, शास्त्रा विच इस दा जिकर जरूर आया है, प्रंतु सिख तरह विच, अजेहा कोई फरक नहीं है, माला पहली उंगल दूजी, तीजी, जा अंगूठे नाल किती जावे, कोई जेहा है, तीजाप लिखा है, माला पुठी करना, अंगूठे चा पहली उंगल नाल, अंदर नूँ मन के ले जाने, सिद्धी माला है, अजे अंदरों बाहर नूँ मन के कड़ने, पुठी माला है, शस्त्रा आमसार, किसे दुश्वन ली, पुठी माला नाल पाठ किता असी, ता जो उस दा नुक्सान हो जावे, प्रंतु सिख तर्म विच अजेहा कोई विदान नहीं है, बारों अंदर नूँ मन के ले जाना ही योग हन, एहो त्रिका ठीक, अते सोखा मन्या गया है, बाबा जी केंदे हुन दे सान, पहला कीर्तन वे छाजरी देओ, फेर अप ता बाहरली माला अपने आप ही छोट जावेगी, पर पहला माला फणनी जरूरी है, बाबा नन सिंग जी महराज बहता सिम्रन करवोंदे ही माला नाल सान, ओहो लोक गुर्मंतरते मूल मतर माला नाल करके, एक महिने विच शिरी गुरु गरंसाइब दे, एक सहज पाठ दा प्राप्त कार लेंदे सन, बाबा जी दा सिम्रन करवोंदे एहे टंग, अपना ही सी अते निराला वी, पूरण माशी दे दिवान दी समाप्ती तो पहला, ते अरदास तो पिछों, पाठा दा दरगाही परशाद वर तौन ले, ओह बचन करया कर दे सन, कोई कुझ मांगदा है, कोई कुझ मांगदा है, मांगदे असी भी हाँ, आपा कपड़ा नहीं मांगदे, कोई रोटी नहीं मांगदे, होर कुझ नहीं मांगदे, पर मांगदे असी भी हाँ, चोड़ी अटी खड़े हाँ, हर कौम, हर प्राणी, हर अमीर गरिब तो दर्गा में एक शैदी तो उड़ पैगई है, ओो क्या है जी, ओो नाम है, एस विले नाम की तो उड़ पैगई है, नाम अलब हो गया है, चोड़ी गड़ी बैठे है, मंगते हैं हर किसे दे, आब दा वक्त, दो कड़ी वक्त मंगते हैं, स्वेरे उठो इशनान करो, नितने में बैठ जाओ, नाम जपो, गुर्मको, नाम, दान, इशनान, समा जरूर कड़ो, अगली पूर्ण मशी तक पाठ करो, एथे लखा देो, जो पड़या होया है, ओ महिन्ने अंदर एक शिरीगुरु ग्रण साहव दे पाठ दपो उपावे, जो सुखणी साहव पड़ सकदा है, ओ हर रोज, दो पाठ सुखणी साहव दे करे, महिन्ना पर करदा रहे, विद्वाना नहीं साहव लाया है, उस दपजन, एक शिरीगुरु ग्रण साहव दे पाठ जिन्ना हो जावेगा, जो कोई जबजी साहव दे पाठ कर सकदा है, ओ दास पाठ रोज 20 साहवदे करे महीना पर करदा रहे उस दा पजन शीरी गुरु गरन साहवदे एक पाठ जिना हो जावेगा जो पाठ नहीं जानदा पहली पौडी मूल मतर ही जानदा है ओ छे माडा पहली पौडी दियां 108 माड के वालियां करे जे एयों भी नहीं ता पुरा पाठ करे जा अल्ला दियां 80 माडा करे जा फिर चार चार वरी अल्ला अल्ला एक एक मनके दे करके वी माडा करे ए सब पजन महीने वेच एक शीरी गुरु गरन साहवदे पाठ जिना हो जाएगा उप्रोकत बजना तो सपश्ट हो जानदा है के बाबा जी एक महीने पाठ शीरी गुरु गरन साहवदा करवोन दा नेम दस्या कर दे सन जे कोई पड़या है ओह तां आप कर लेगा पर जो कट पड़े हन ओह सुखमनी साहवदे अते जबजी साहवदे पाठ करके शीरी गुरु गरन साहवदा एक पाठ कर लेंगे दुझे सारे लिए माला रही सिम्रन जरोरी हो जान्दा है जिस दी गिंटी रखके हार एक पड़या अन पड़या एक पाड शिरुगुरु गरंसावदा कर सकदा है इस करके माला रही सिम्रन करना नानक सर्दी मर्यादा दा एक जरोरी अंग बन गया है सो सा संग जी इस तरा तान तान बाबा नन सेंग जी अपनिया संगता नू माला फेरन ले केंदे सी ताके ओना दा जनम्रन कट्या जावे ते इस संसार वे चोणा सफल हो जावे हो याँ पुल्ला चुका दी खेमा बक्षणी जी दासन वाग्या देओ वाहि गुरुजी का खालसा वाहि गुरुजी की फते